बच्चों हाथों की सफाई स्वस्थ जीवन के लिए जरूरी है क्योंकि इससे कई बिमारियां जो जीवानूओं और किटानूओं के कारण होती हैं जिने हम इन्फेक्शन कहते हैं उनसे बचाव मिलता है लेकिन जल्दी जल्दी हाथ धोलेना ही काफी नहीं क्योंकि इससे हमारे हाथों की लकीरों उंगलियों के बीच की जगए और नाखुन के नीचे के हिस्से में कीटानू रह जाते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते इसलिए ठीक से विधी पूर्वक हाथ धोना बहुत जरूरी है आज हम आपको ठीक तरीके से हाथ धोने की विधी बताते हैं पहले दोनों हाथों को नल के नीचे रखकर अच्छे से गीला कर ले फिर हतेलियों के बीच में साबुन लगाकर आपस में मलकर अच्छे से जाग बना ले जो पूरे हाथों को अच्छे से कवर कर ले उसके बाद हाथ उल्टा करके हथेलियों के साथ दोनों हाथों को पीछे से रगड़ कर साफ करें उसके बाद आप दोनों उंगलियों को आपस में जोडते हुए फसा कर रगड़ें और अंगूठे को जो इस बीच में नहीं साफ हो पारा, अलग से दोनों हाथों से लेके गोल-गोल खुमाएं। उसके बाद उंगलियों की टिप्स को एक दूसरे हाथ के बीच में फसा कर साफ करें। और उसके बाद उनसे हथेलियों के उपर दोनों हाथों में रगड़ें। इससे आपके नाखुन भी साफ हो जाएंगे। आखिर में दोनों कलाईयों को रगड़ें साबुन से और फिर भेते पानी में हाथ धो के अच्छे से जब सारा साबुन निकल जाए, साफ कपड़े से हाथ पोंच लें। इस पूरे प्रोसेस में इस पूरे सफाई करने के तरीके से आपको आधे से एक मिनिट ही लगेगे। झाल